सहारा इंडिया कमपनी में निवेश किये गए पैसे को लेकर काफी लोग लंबे समय से परेशान है। बिहार में एक चुनावी रेली को संबोधित करते हुए किंद्रिय ग्रह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने भरोसा दिया कि निवेश को का पाई-पाई मोधी सरकार वापस करेगी। इस मसले पर काम चल रहा है। अमित शाह ने कहा कि नरेंद्रम मोधी सरकार ने सहारा के को ओपरेटिव में जितने लोगों का इन्वेस्टमेंट है, वो सारा इन्वेस्टमेंट वापस करने का निर्ने किया है। अभी आपको जो तकलीफ हो रही है, वो इसलिए पढ़ रही है कि कुछ तो को ओपरेटिव के डिपोजिटर हैं और कमपनी के हैं। अभी को ओपरेटिव का शुरू किया है, दस हजार तक ही नहीं लेना है, वो जितना पैसा वसूला है, वो सारा दे देना है। आप चिंता मत कीजिए, एक बार सुचारू रूप से दस हजार तक पेमिंट हो जाए, आगे की पेमिंट की भी शुरूआत हो जाएगी। ये भी परिलोकसिभा में सबसे आगे बैठेगे ये सांसद, इस बार नहीं दिखाए देनगे ये पाच पुराने दिगगज। जल्द मिलेगा निवेशिकों का पैसा. पॉर्टल लॉंच करने के वक्त माना गया था कि 2024 की लोकसभा चुनाव से पहले सरकार का ये कदम मिडिल क्लास के उन वोटरों से जोड सकेगा, जिन्होंने सहारा के को ओपरेटिवों में निवेश किया है. सहारा के जिन 4 को ओपरेटिव में लोग सहारा के निवेशिकों की बात करें तो यूपी में सहारा की इन स्कीमों में पैसा लगाने वालों की तादाद 85 लाख है. इन लोगों ने 22,000 करोड रुपे का निवेश किया है. इसमें बिहार के 55 लाख निवेशक है तो जारखंड के 24 लाख इंवेस्टर है. 2017-18 से परिवार में अपना पैसा निवेश किया है और वो अपने पैसे को वापस करना चाहता है और उन्होंने आवेदन ओनलाइन कर रखा है. तो आपको बताते चले सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल के द्वारा नई सूची जारी कर दी गई है जिन लोगों का नाम सहारा सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल के जरिये सूची कैसे आसानी से प्राप्त करें. सहारा इंडिया में लगभग 10 करोड से जादा निवेश को को राहत मिलने वाली है ये पैसा बहुत ही जल्द वापस होने वाला है इसके लिए सरकार ने कुछ दिन पहले ही सहारा इंडिय रिफंड पोर्टल लॉंच किया है जिसके माध्यम से जिन्होंने ओनलाइन आवेधन कर रखा है उन्हे का पैसा वापस होगा बाकी निवेश्रिकों का पैसा वापस नहीं किया जाएगा सहारा इंडिया स्कीम में फसा हुआ पैसा बहुत ही जल्द वापस कर दी जाएगी. भारत सरकार द्वारा सहारा इंडिया में फसे पैसे को निकालने के लिए एक नया पोर्टल जारी कर दिया गया है इस पोर्टल के माध्यम से सहारा इंडिया निवेधक ओनलाइन आवेधन कर IPO अपना पैसा प्राप्त कर सकते हैं ये सभी जानकारी पाने के लिए इस आर्ट पैसा डूब चुका था ऐसे में कई बार हंगामा आंदोलन होने के बाद भी निवेशिकों को कोई रहत नहीं मिला इसके पश्चात सरकार के द्वारा सभी निवेशिकों को रहत देते हुए एक पोर्टल लॉंच किया गया था जिसके सहारे से सहारा इंडिया में फसे पैसा वापस हो सके इसके लिए ओनलाइन आवेदन किया गया था जितने भी सहारा इंडिया के नागरिक है उन्होंने ओनलाइन आवेदन कर चुके थे ओनलाइन आवेदन करने के बाद लिस्ट में जिनका नाम है उन्हे का पैसा वाप इसके बारे में पूरी जानकारी इस आर्टिकल में दी गई है जैसा की बता दे की सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल के द्वारा आपके पैसे वापस पहले 10,000 किस में किये जाएंगे। जिन्होंने ओनलाइन आवेदन कर चुके है उनका लिस्ट जारी हो चुका है अगर आपका इस लिस्ट में नाम है तभी आपका पैसा वापस किया जाएगा उम्मीद्वारों का पैसा मिलने की संभावना बहुत अधिक है क्योंकि सरकार द्वारा ये पोर्टल जारी की गई है अगर आप चाहते हैं कि आपका शहर इंडिया के द्वारा आपका पैसा रिफंड हो सके तो आपको सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन करना होगा यदि आप ओनलाइन आवेदन पहले से कर चुके हैं तो आपको लिस्ट देखना होगा लिस्ट में आपका नाम आया है या नहीं आया है नीचे दी गई सभी सटेप को फॉलो करके आसानी से सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल पर अपना ओनलाइन आवेधन कर सकते हैं ये सभी पूरी विस्तार से जानकारी दी गई है अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए विकारी वेबसाइट पर जाना होगा अब आप उनके होम पेज पर आ जाएंगे होम पेज पर ही सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल विकल्पी देखने को मिलेगा इस विकल्प पर क्लिक करें जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया आवेधन पेज खुलकर आ सरकार द्वारा चलाए गई रिफंड पोर्टल में अगर आपने पहले ही ओनलाइन आवेधन कर चुके हैं तो आपको पता होना चाहिए रिफंड सूची जारी कर दी गई है रिफंड सूची में अगर आपका नाम है तो आपका पैसा आपके खाते में भेजा जाएगा ये स को हर एक चरंग को पालन करना होगा तभी आप रिफंड सूची देख पाएंगे इस आर्टिकल के माध्यम से पूरी जानकारी विस्तार से दी गई है सबसे पहले आपको सहारा इंडिया के रिफंड पोर्टल पर जाना होगा अब इसके बाद आपको अपनी आईडी का उप जिसमें नीचे आपको रिफंड लिस्ट देखने को मिलेगा जिन नागरिकों का लिस्ट में नाम है उनकी रिफंड राशी 30 से 45 दिनों के भीतर प्रदान हो जाएगी